किसी भी त्योहार पर या किसी खास मौके पर अगर मिठाई बनानी हो तो इन मलाई के लड़ों को आप बना सकते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, ये खाने में काफी अच्छे लगते हैं, इनको बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, आसानी से बन जाते हैं, तो च करेंगे, गैस की फ्लेम को तेज करके दूद में पहले उबालाने देंगे, दूद उपर तक आ गया है, यनि इसमें उबाला चुका है, गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है, पहले इसको चमचे से चला लेंगे, भैस का ये फिर गाय का कोई भी दूद ले सकते हैं, जो आ थोटा थोडा इस वेनेगर को डालते जायेंगे और इस दूद को चलाते जाएंगे वेनेगर की वजये से दूद जल्दी फट जाएगा अब आप देख सकते हैं ये हल्का सा फटना शुरू हो गया है गैस की फ्लेम को मैंने बंध ही रखा है विनेगर की जगे आप नीबू का रस भी ले सकते हैं एक नीबू का रस आपने चोड़ ले और उसमें थोड़ा सा पानी डाल कर मिक्स कर ले और फिर इसी तरह से दूद में डाल कर इस दूद को फाड़ लेंगे ये देखिए छेना अ कफ़टं तरह से क्पड़े को पुक्ड़ लेंगे पाणी को बहूत बढ़ी आसा छेना मिला अभी इसमें विनेगर की खटास है इसलिए एक दो बार साफ पानी डाल कर इसे चला लेंगे जिससे विनेगर की खटास निकल जाएगी कपड़े को चारों तरफ से इस तरह से पकड़ कर थोड़ा सा दबा देंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए पनीर का पूरा पानी निकाल कर सुखाना नहीं है हलका सा इसमें नमी बनी रहनी चाहिए अब ये लीजिए बहुती बढ़िया नरम पनीर बन कर तयार है अब इसको हथेली से मसल कर और भी सॉफ्ट कर लेना है वैसे तो आप पनीर को खरीद कर भी डाल सकते हैं लेकिन जब लड़ों को घर पर बना रहे हैं तो पूरी तरह से क्यों न घर पर ही बना लिया जाए इसलिए मैंने पनीर को घर पर ही बना कर तयार किया है ये देखिए इस तरह से मसल मसल कर पनीर को सॉफ्ट कर लेना है ये लीजिए पनीर को मैंने अच्छे से सॉफ्ट कर लिया है तीन मिनट मैंने इसे मसल लिया अब कढ़ाई में आधा लीटर बचा हुआ दूद डालेंगे अब इसको मीडियम फ्लेम पर चला कर दूद को गाड़ा करेंगे दूद थोड़ा है इसलिए बहुत जल्दी गाड़ा हो जाएगा तेज आच पर गाड़ा करने की से जरूरत नह ही है दूद को चलाना है और किनारी पर जो मलाई चिपके उसे खुरच कर इसी दूद में डालते जाना है वापंस 10-15 मिनट में ही ये दूद गाड़ा हो जाएगा आप देख सकते हैं हलका सा ये दूद गाड़ा होना शुरू हो गया है कुछ देर इसे और चला लेंगे जि तोड़ते हुए डालेंगे वैसे तो ये लड़ू ऐसे ही अच्छे लगते हैं अगर आप चाहें तो इसमें कटे हुए द्राइफ रूट्स को डाल सकते हैं इसको अच्छे से मिला लेते हैं गैस की फ्लेम को धीमा रखा है धीमी आज पर ही इसको हम चला रहे हैं ये लिज रहे हैं स्वात के अनुसार चीनी को यह मैंने पांच टेबिल स्पून चीनी डाली है चला कर मिला लेंगे इसको अब मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम से थोड़ा कम रखा है इसे तब तक चलाना है जब तक कि यह इखटा नहोंने लगे चीनी और मलाई की वजह से शुरुवा चलाएंगे जिससे यह गाड़ा हो जाएगा अब यह देखिए इकटा होना शुरू हो गया है बस इस तरह से हम इसको रखना है गैस को बंद कर देते हैं आब इसको कठाई से बाहर निकालेंगे कठाई में रखने से यह थोड़ा डार्क हो जाएगा अब इसको हम एक प्ले तरह से ठंडा नहीं हुआ है अब इसके लड़ू बादने में आसानी रहेगी अब इसके लड़ू आसानी से बनाए जा सकते हैं इसलिए हम थोड़ा सा पार्ट इसका लेंगे और दबा दबा कर इसके लड़ू बना लेंगे ये लड़ू मैंने बना लिया है इसको प्लेट मे लगा सकते हैं मैंने यहां पर कटे हुए पिस्ता को लगाया है लड्डू को आप चाहें तो पेपर कप में बना कर लगाते जाएए यह देखिए लड्डू तैयार है यह लड्डू पूरी तरह से ठंडा हो चुका है अब इसको दिखाते हैं आपको कि यह कितना सॉफ्ट बन है बहुत ही बढ़िया यह लड्डू बरा है आप भी इसको ज़रूर ट्राइगर के देखिए जब सस्ते में इस तरह से बढ़िया और बिनना मिलावत वाली मिठाई घर पर ही बना जा सकती है तो फिर बाजार से मिठाइचा क्यों लाना घर पर ही समएसो बना लीजिए इस तरह से मिठाई को बना लीजिए बच्चे हो या फिर बड़े सभी को ये लड़ू काफी पसंद आएंगे कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके आपना फीडबेक जरूर दीजिए अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक भी इसको जरूर कीजिए